यह कहानी दो दोस्तों की दोस्ती और उनकी दुश्मनी की है दोस्ती 31 सालों की और दुश्मनी 45 साल की यह दुश्मनी अब भी जारी है बलकि यूँ कहें कि यह दुश्मनी अब इस हद तक बढ़ गई है कि पहली बार दोनों के बीच जंग के आसार बन गए है हम बात कर रहे हैं इरान और इस्राइल की बीते 14 अप्रेल को रात के अंधेरे में आतिश बाजी सा वो मंजर असल में उसे मौत की आहट ही कहेंगे वो आहट जो अब इरान और इस्राइल के साथ साथ दुनिया भर को सुनाए देने लगी है क्योंकि वो तस्वीरें थी इरान की तरफ से दनादन दागी जा रहे हैं उन मिसाईलों की जिनके निशाने पर इस्राइल है इरान लगातार मिसाइले दाखता जा रहा था और इसरायल उन मिसाइलों को अपने आयरन डूम सिस्टम की मदद से रास्ते में ही चुन-चुन कर राक करता जा रहा था वैसे तो इस हमले में किसी के जान की नुकसान की खबर नहीं है इसरायल ने हमास के कब्जे वाली गाजा में जब से अपना सेन ने भियान चलाया है तब से फिलिस्तीन के कई चरम पंथी संगठन सक्रिये हो गए हैं। इतना ही नहीं इरान के समर्थन से ये संगठन इसरायल पर भी हमलावर हैं। एक दो नहीं बलकि कई संगठन अकेले इस इसरायल पर हावी हैं। हमास के लड़ाकों के अलावा लिबनान का हिजबुल्ला, हूती विद्रोही तो वही इराक और इरिया के कई प्रतिरोधी संगठन सब एक जुट होकर इसरायल पर तूट पड़े हैं। नस्ट करना जारी रखेगा। रेजिस्टेंस ने पुष्टी की है कि ऑपरेशन गाजा के लोगों के साथ एक जुटता दिखाने और महिलाओं बच्चों और बुज़ुर्गों सहित असहाय फिलिस्तीनी नागरिकों के खिलाफ कबजे वाली इकाई की ओर से किये गए उन्हारों के प्रतिशोद में उठाया गया कदम है। इस के लावा इराग के मिलीशिया ग्रूप्स ने कबजे वाले इलाकों में तीन इसरायली टार्गेट पर भी हमला करने का दावा किया। लडाई से आगे चला गया है। अब सीधे तोर पर दोनों देश आमने सामने हैं। अब शेत्र की निगाह उस पर है कि आगे क्या होता है। इसरायल के साथ सामान्य संबंद रखने वाले अरब देश किसी भी तनाव के पक्ष में नहीं है। वही रूस फिलहाल इरान और हम आसका समर्थन करता दिख रहा है।